Hello students, welcome to study Chashma. This is Sonia Jain. तो बेटा आज हम करेंगे Class 6 की साइंस की बुक का चैप्टर 6 के changes around us के Question Answers. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, to walk through a water logged area you usually shorten the length of your dress by folding it. Can this change be reversed? जब आप पानी, जैसे मतलब पानी भर जाता है जिस एरिया में आप जा रहे हैं और इस, किसी एरिया में पानी भरा हुआ है, तो आप क्या करते हैं, अपने जो ट्राउज़र आपने पहना होगा, पैंट जो भी पहनी होती है, तो उसकी लेंथ छोटी कर लेते हैं, फोल्ड कर लेते हैं ना नीचे से पैंट को हम, ठीक है, इस तरीके से पैंट पहनी हुई होती है तो उसको हम शॉर्ट कर लेते हैं और मोड़ के छोटी कर लेते हैं। तो क्या ये जो हमने पैंट को जो शॉर्ट कर लिया, अपनी ड्रेस को छोटा कर लिया, क्या ये जो चेंज हमने किया है, क्या ये रिवर्स हो सकता है? Yes, it can be reverse by unfolding the dress. हम उस ड्रेस को वापस अनफोल्ड कर देंगे। पहले हमने फोल्ड कर दिया जब हम पानी भरा हुआ जैसे उसको, अ, बचाने के लिए अपनी ड्रेस को, फिर उसके बाद जब हम वाप-, वहाँ से निकल आते हैं तो अपनी ड्रेस को वापस खोल लेते हैं, ठीक है, अनफोल्ड कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, you accidentally dropped your favourite toy and broke it. आपका अचानक से आपका जो फेवरेट टॉय है, आपका पसंदीदा टॉय जो गिर जाता है और वो टूट जाता है। This is a change you did not want, और ये ऐसा चेंज है जो आप नहीं चाहते। भाई आपका फेवरेट टॉय टूट जाएगा, आप चाहोगे? नहीं चाहोगे ना। Can this change be reverse? ये जो चेंज हुआ है, जो ये टॉय टूट गया है, क्या ये रिवर्स हो सकता है? वो तो हो ही नहीं सकता। जो टॉय टूट जाता है वो तो वापस साबुत नहीं हो सकता ना। So no, this change, breaking of toy can not be reversed. Okay, next question है, Some changes are listed in the following table. For each change, write in the blank column whether the change can be reversed or not. यहाँ पर कुछ चेंजेस दिए हुए हैं, देखिए यहाँ पे आपको एक टेबल दी होगी, ठीक है, तो उस टेबल में इस तरीके से आपको टेबल दिया है, ठीक है, और उस टेबल में आपको पू-, ये चेंजेस दिए हैं, ठीक है, यहाँ पे चेंजेस लिखे हैं और यहाँ पे लिखा है can be reversed yes और नो, क्या ये रिवर्स हो सकते हैं या नहीं हो सकते, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इनको देखना है कि या ये जो चेंज है ये रिवर्स हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो पहला चेंज है the sawing of piece of wood, मतलब जो लकड़ी का एक टुकड़ा है उसे का-, काटें, तो क्या ये रिवर्स हो सकता है? भाई जो लकड़ी अगर टूट गई, काट दी हमने उसे, तो वो वापस तो जुड़ नहीं सकती है ना, तो वापस पहले के जैसी एक जैसी तो हो नहीं सकती, तो नो, ठीक है, तो इसका आंसर हम लिख देंगे नो। फिर है the melting of ice candy, ice candy है उसको मेल्ट कर दिया है, ठीक है, तो क्या वो वापस बन जाएगी? ऑब्वियसली अगर वो मेल्ट हो गई है, पिघल गई, जैसे आपकी आइसक्रीम है, आइसक्रीम मेल्ट हो जाती है तो हम उसे फ्रीजर में वापस रख देते हैं तो वापस आइसक्रीम बन जाती है, तो यस ये रिवर्सिबल है, ठीक है। डिजॉल्विंग शुगर इन वाटर, पानी में शुगर घोल दिया है तो क्या शुगर अलग हो सकती है? यस। अब आप कहोगे मैम ये तो शुगर तो दिखती नहीं कैसे, तो बेटा जब हम उसको गर्म करते जाएँगे करते जाएँगे तो हमने वो प्रोसेस किया है ना, तो शुगर क्रिस्टल की फॉर्म में बन जाती है, तो yes we can get it. Okay, the cooking of food, अब देखो जब खाना बन गया है, ठीक है, तो उसको कच्चे खाने को हम वापस बन गया है जो हमने उसे कुक कर लिया तो वापस तो कच्चा किसी भी कंडीशन में नहीं हो सकता, तो ये रिवर्स नहीं हो सकता। ठीक है, राइपनिंग ऑफ मैंगो, मैंगो मतलब पक गया है, पका हुआ आम, आम पक गया है तो वापस किसी भी तरीके से आप उसे कच्चा नहीं कर सकते हो, तो ये रिवर्स चेंज नहीं होगा, तो नो। ठीक है, इसके बाद सिक्स्थ है सोरिंग ऑफ मिल्क, दूध फट गया है। अगर दूध फट गया है तो फटा हुआ दूध वापस से सही नहीं हो सकता क्योंकि केमिकल चेंज है, तो ये रिवर्स नहीं हो सकता, तो इसका आंसर भी नो आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है a drawing sheet changes when you draw a picture on it. एक ड्राइंग शीट पे आपने ड्रॉ, ड्राइंग शीट चेंज हो जाती है जब आप उस पर कोई पिक्चर ड्रॉ करते हैं। ओके, ड्राइंग शीट पे आप पिक्चर ड्रॉ करते हैं तो ऑब्वियसली चेंज हो जाती है ना उसमें। Can you reverse this change, क्या आप उसे रिवर्स कर सकते हैं? No, we can not get fresh drawing sheet once a picture is drawn on it with paint और ऑयल और वाटर। अगर हम उस ड्राइंग शीट पे अगर, अ, पेंट से या ऑयल कलर से या वाटर कलर से पिक्चर ड्रॉ कर लेते हैं तो वापस ड्राइंग शीट तो वैसी नहीं हो सकती। हाँ, अगर उस पर हमने पेंसिल से ड्रॉ किया है तो उसे हम इरेज करके वापस वैसी ड्राइंग शीट पा सकते हैं। तो however we can reverse the change if soft pencil is use to draw the picture. अगर हमने सॉफ्ट पेंसिल यानी कि पेंसिल का यूज़ किया है ड्रॉ करने के लिए पिक्चर को, तो हम उसे वैसे ही, अ, ड्राइंग शीट पा सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है give example to explain the difference between the changes that can और can not be reverse. Examples बताओ उन, अ, डिफरेंसेस का, मतलब कि, अ, जो चेंजेस रिवर्सिबल है और जो इरिवर्सिबल है, मतलब जो चेंज हो सकते हैं रिवर्स हो सकते हैं और जो नहीं हो सकते। रिवर्सिबल मतलब जो वापस उसी फॉर्म में आ सकते हैं और इरिवर्सिबल जो नहीं आ सकते। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे इसे दो पार्ट्स में करा है, पहले रिवर्सिबल चेंज और फिर इरिवर्सिबल चेंज। तो पहले देख लेते हैं रिवर्सिबल चेंज। रिवर्सिबल कौन से होते हैं? जो वापस रिवर्स हो जाते हैं, जैसे इन्फ्लेटिंग ऑफ अ बलून, हवा भरना बलून में, मतलब जो गुब्बारा होता है, गुब्बारे में जब हम मुंह से, अ, हवा भरते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, अगर उसकी हवा को बांधा नहीं आपने, ऊपर से टाई नहीं किया और उसकी हवा को निकाल दिया एज it is ही, तो क्या होगा, वह वापस बैलून की शेप में आ जाता है। ठीक है, तो ये है reversible change. Balloon regain its original shape after evacuating. तो जब हम उसे की हवा निकाल देते हैं वो वापस बैलून की शेप में आ जाता है। सेकेंड जो है reversible, making ice from water, पानी से आइस बनाना, ठीक है, बर्फ बनाते हैं ना। We can get water back by melting the ice. अब हमने आइस बना लिया पानी से और उसको अगर हम मेल्ट कर दें आइस को तो वापस हमें पानी मिल जाएगा, तो ये भी रिवर्सिबल है। फिर है folding the paper. We can get back the paper in its original shape and size after unfolding it. हमने पेपर को फोल्ड किया, फोल्ड करने के बाद वापस उस पेपर को खोल दिया तो हमने उसकी उसकी वापस रिवर्स हो गया उसका चेंज, क्योंकि जैसा पेपर था वैसे ही हमें मिल गया, तो ये भी रिवर्सिबल चेंज है। उसके बाद है glowing of electric bulb. Bulb को हम जलाते हैं जब once the bulb is switch off it again becomes dark as therefore. जब हम बल्ब को जैसे जलाया उसके बाद हमने बल्ब का स्विच बंद कर दिया तो वापस अंधेरा हो गया जैसे कि पहले था, तो ये भी रिवर्सिबल चेंज है। तो ये सारे जो थे रिवर्सिबल चेंज थे। अब हम पढ़ेंगे इरिवर्सिबल चेंजेस।
तो इरिवर्सिबल चेंजेस कौन से होते हैं? जो वापस उसी फॉर्म में नहीं आते। तो फर्स्ट है बर्स्टिंग ऑफ बैलून। पहला था इन्फ्लेटिंग ऑफ बैलून, रिवर्सिबल में हमने उसमें भर रहे थे और निकाल रहे थे। इसमें बर्स्ट मतलब फट जाना, जैसे आपने हवा भर दी, उसको टाई कर दिया, नॉट बांध दी, उसके बाद उसमें पिन मार दिया, फोड़ दिया उसे, तो क्या होगा? फूटने के बाद गुब्बारा जो है बिल्कुल वैसे हो जाएगा, फट जाएगा, तो वापस उसमें हवा तो नहीं भर सकते ना हम। So balloon can not get back into its original shape. तो ये है irreversible. Making curd from milk, दूध से दही बनाना। दूध से हमने दही बना दिया, क्या दही से दूध बन सकता है? नो, तो ये इरिवर्सिबल है। Milk can not be obtained back once curd is formed, दूध वापस नहीं आ सकता। कटिंग द पेपर, रिवर्सिबल में हमने फोल्ड किया था पेपर को, लेकिन इरिवर्सिबल में हम क्या कर रहे हैं? कट कर रहे हैं paper. We can not get back the original paper from its pieces. हम छोटे छोटे जो पीस करें या हमने वैसे भी पीस किए जैसे भी, तो उसको वापस हम पेपर वापस साबुत नहीं बना सकते। नेक्स्ट है बर्निंग ऑफ कैंडल, कैंडल को जलाना। It gives heat and light which can not give back the original candle again. ये जो है कैंडल जलाने से हमें हीट और लाइट तो मिलती है, लेकिन ओरिजिनल कैंडल जो थी वापस हमें वैसी नहीं मिलेगी। ठीक है, तो ये मैंने रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल दोनों अलग अलग किए हैं। आप इसको लाइन डाल के भी इस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर रिवर्सिबल लिख दिया और यहाँ पर इरिवर्सिबल, ठीक है, फिर यहाँ पर ऐसे ऐसे कर दिया, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, thick coating of paste of plaster of Paris is applied over the bandage on a fractured bone. मतलब पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस की फुल फॉर्म है, पीओ मतलब पीओपी को प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। आप जब आपकी कोई देखा होगा आपने जिनकी हड्डी टूट जाती है उनके पर एक फ्रैक्चर फ्रैक्चर जब हो जाता है तो वो लगा देते हैं, पीओपी लगा देते हैं, ठीक है ना, बैंडेज करते हैं वाइट वाइट से कलर का आपने देखा होगा, तो उस पर पीओपी लगाते हैं। It becomes hard on drying to keep the fractured bone immobilised. तो अब क्या होता है, जब वो जब सूख जाता है तो बहुत हार्ड हो जाता है, फ्रैक्चर बोन जैसे हिल नहीं पाती, ठीक है। Can the change in POP be reverse? जो हमने जो पीओपी लगाई है जो सूख हो जाती है, तो क्या वो वापस रिवर्स हो सकती है, मतलब वापस हमें पीओपी की फॉर्म में मिल सकती है? No, the change in POP can not be reverse since it is a chemical change. POP वापस नहीं मिल सकती क्योंकि ये केमिकल चेंज है। सूखने के बाद कभी वापस, जैसे आपने देखा होगा घरों में भी हमारी छतों पे, मतलब रूफ पे पीओपी लगी होती है कमरों रूम्स में, ठीक है ना। तो अगर वो टूट जाती है, गिर जाती है, तो हम उसको वापस वैसे नहीं बना सकते, वापस की दोबारा लगा के ऐसे नहीं कर सकते ना, क्योंकि केमिकल चेंज हो जाता है सूखने के बाद उसमें, तो वापस रिवर्स नहीं हो पाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a bag of cement lying on open gets wet due to rain during the night. The next day the sun shines brightly. एक सीमेंट का बैग है, सीमेंट का बोरा है, गीला हो गया है रात में बारिश होने के कारण, तो क्या हुआ, अगले दिन बहुत तेज की धूप निकली है। Do you think the changes which have occurred in the cement could be reverse? तो क्या आपको लगता है कि रात को तो वो बोरा सीमेंट का भीग गया पानी में और सवेरे सनशाइन हुई, मतलब धूप तेजी से निकली, तो क्या लगता है कि सीमेंट वापस से सही हो गई होगी? तो no, these are irreversible chemical change, क्योंकि ये केमिकल चेंज है तो ये इरिवर्सिबल है, रिवर्स नहीं हो सकता। सीमेंट के बोरों को आपने देखा होगा जब भी कंस्ट्रक्शन होती है अंदर रखा जाता है, खुले में नहीं रखा जाता है, क्योंकि सीमेंट एक बार जब गीली हो जाती है तो उसमें केमिकल चेंज हो जाता है, फिर वो वापस उसी फॉर्म में नहीं बन सकती, ठीक है। तो ये इरिवर्सिबल चेंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ तक कि हमारे सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन वन दोबारा आ गया है, तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। सो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So stay tuned for more videos, till then bye bye.